केंद्र सरकार ने देश में बड़े पैमाने पर कोरोना वैक्सीन लगाने के लिए तैयारी कर ली है। हाल ही में वैक्सीन देने को लेकर सरकार ने स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर का ड्राफ्ट राज्य के साथ साझा किया है। बताया जा रहा है कि स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर के अनुसार हर टीकाकरण केंद्र पर एक गार्ड समेत पाँच लोगों की तैनाती होगी और तीन कमरे वेटिंग वैक्सीनेशन और ऑब्जर्वेशन के लिए होंगी। साथ ही वैक्सीन लेने वाले हर शख्स को अनिवार्य रूप से किसी भी तरह के विपरीत प्रभाव की आशंका के मद्देनजर 30 मिनट तक निगरानी में रखा जाएगा। लगाए गए अनुमान के मुताबिक प्रत्येक टीकाकरण केंद्र पर एक दिन में लगभग 100 लोगों को वैक्सीन दी जा सकेगी। वैक्सीनेशन रूम में एक बार में एक ही शख्स को प्रवेश की अनुमति होगी। हालांकि वेटिंग और निगरानी रूम में कई लोगों के बैठने की व्यवस्था की जाएगी। आपको बता दें कि कई देशों ने अलग-अलग कंपनियों की कोरोना वैक्सीन के आपात इस्तेमाल को मंजूरी दी है। माना जा रहा है कि इस साल के अंत या अगले साल की शुरुआत में भारत में कोरोना वैक्सीन के इस्तेमाल को मंजूरी मिल सकती है। भारत बायोटेक को फिलहाल जारी फेज थ्री ट्रायल्स का सेफ्टी और एफिकेसी डेटा सौंपने को कहा गया है। कंपनी ने drug controller general of India के सामने 7 दिसंबर को इमरजेंसी यूथ ऑथराइजेशन के लिए अप्लाई किया था। कंपनी ने Indian council of medical research के वैज्ञानिकों संग मिलकर कोवैक्सीन नाम से टीका बनाया है।